हेलो डियर लर्नर्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। आज का जो वीडियो है अगेन वो है बीएड सेमेस्टर फोर के लिए, सब्जेक्ट कोड है B four zero three, measurement and evaluation unit two हम कवर करेंगे इसमें, that is tools and techniques of evaluation. Topic जो इस वीडियो का है वो है aptitude and personality test. So अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करिएगा, Videos को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा, क्योंकि हम बहुत सारे informative videos time to time इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात कर लेते हैं Personality Test की, कि आखिर Personality Test जो है वो होता क्या है। तो कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पे रखे हैं। जैसे पहला पॉइंट कहता है कि personality is a combination of thought, pattern, motivation, emotion and behaviour that defines an individual. भाई जब हम किसी की पर्सनैलिटी की बात करते हैं कि यार बड़ी अच्छी पर्सनैलिटी है, तो जनरली क्या होता है कि लोग उसके जो लुक्स होते हैं उसके बेसिस पे उसकी बात कर रहे होते हैं। बट पर्सनैलिटी जो है अपने आप में एक बहुत बड़ा वर्ड है, क्योंकि इसमें उसके थॉट पैटर्न, कि उसका सोचने का तरीका क्या है, वो कितना मोटिवेटेड है, उसके इमोशंस क्या हैं, कितना इमोशनल है वो पर्सन, कहीं ऐसा तो नहीं कि छोटी-छोटी बातों पे रिएक्ट करता है, उसका बिहेवियर क्या है, ये सारी चीज़ें मिलके जो हैं किसी भी इंडिविजुअल की पर्सनैलिटी को डिफाइन करती हैं, पर्सनैलिटी बनाती हैं। It drives the individual to feel, think and behave in certain ways and contributes towards making them unique. अब ये जो पर्सनैलिटी होती है ये क्या होता है, आप कह सकते हैं कि ये वो फैक्टर होता है जो पर्सन को किसी चीज़ को फील करवाता है, उसे सोचने पे मजबूर करता है या उसे किसी एक पर्टिकुलर वे में बिहेव करने पे मजबूर कर देता है। तो यहाँ पे यही सारी चीज़ें जो मिलके हैं उसको एक यूनिक पर्सन बनाती है, यानी अपने आप में एक स्पेशल या फिर दूसरों से अलग। जैसे बहुत सारे लोग होते हैं वो क्या करते हैं, बहुत बड़ी-बड़ी चीज़ें होती हैं लेकिन उनका कोई रिएक्शन नहीं होता, वो नॉर्मल रहते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो छोटी-छोटी बातों में बहुत पैनिक हो जाते हैं, उनको हर छोटी-छोटी चीज़ों में टेंशन हो जाती है। तो यही सारी चीज़ें पर्सनैलिटी ट्रेट्स हैं, पर्सनैलिटी है। Personality is an important aspect as leadership in the work place. तो पर्सनैलिटी जो है वो उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना कि लीडरशिप की क्वालिटी। लीडरशिप के बारे में आप सभी को पता ही होगा कि लीडरशिप का मतलब क्या होता है, एक ऐसी प्रोसेस या आप कह सकते हैं एक ऐसी क्वालिटी एक पर्सन के अंदर जिसके थ्रू वो लोगों को इन्फ्लुएंस करता है, लोगों के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करता है। तो पर्सनैलिटी भी सेम चीज़ है, यानी कि जस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे लीडरशिप इंपॉर्टेंट है वैसे पर्सनैलिटी भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पर्सनैलिटी भी लोगों को इन्फ्लुएंस करती है। A personality test may be defined as a method of consistently and accurately measuring personality characteristics. तो आप ये कह सकते हैं कि Personality Test जो होता है वो एक टाइप का ऐसा मेथड है जो कि क्या करता है कंसिस्टेंटली, यानी कि एक एग्जैक्ट मैनर में कंसिस्टेंसी के साथ और एक्यूरेटली यानी बिल्कुल एग्जैक्ट तरीके से मेजर करता है किसी के भी पर्सनैलिटी के कैरेक्टरिस्टिक्स को, कि उस पर्सन में कौन से कैरेक्टर्स मौजूद हैं। तो अगर हम Education की बात करें तो जो Personality Test होता है वो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव बनाता है, क्योंकि इसके थ्रू आप ईजिली मेजर कर सकते हैं किसी भी लर्नर की कंपैटिबिलिटी और उसके जो भी ट्रेट्स हैं, यानी कि किस टाइप से वो पर्सन बिहेव करता है, क्या क्या उसके वीक पॉइंट्स उनको ईजिली इसके थ्रू आप डिटरमाइन कर सकते हैं। Organization can use these test to measure individuals compatibility with the company's expectation. और यही चीज़ मतलब अपार्ट फ्रॉम अगर हम टीचिंग लर्निंग की बात करें तो जो कंपनीज होती हैं, आप जब कभी जॉब के लिए कहीं पे जाएंगे तो वो भी जब आपका Personality Test करती हैं तो Personality Test के थ्रू उनको क्लियरली पता चल जाता है कि उस पर्सन की कंपैटिबिलिटी क्या है, वो क्या कंपनी के साथ वर्क कर पाएगा, कंपनी की जो भी उसके साथ उम्मीदें एक्सपेक्टेशन है वो फुलफिल होंगी या नहीं होंगी। तो ये है Personality Test के बारे में कुछ points. As mentioned above, Personality Test measures personality characteristics. These characteristics may vary depending on the theory of framework the personality test is based on. अब होता क्या है कि जो कैरेक्टरिस्टिक्स आप मेजर कर रहे हो हर केस में डिफरेंट हो सकता है वो। सो, यहाँ पे जो डिफरेंस आएगा रिजल्ट में वो आता है ड्यू टू मेथड अडॉप्टेड। आप कौन सा मेथड यूज़ करके Personality Test करने वाले हैं उसके बेसिस पे। जैसे एक डिस्क मॉडल होता है और एक फाइव फैक्टर मॉडल है, तो इनके थ्रू आप अगर Test करेंगे तो ऑब्वियसली आपको डिफरेंट रिजल्ट यहाँ पे मिल सकते हैं। One of the most utilized method is the five factor model. सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है वो फाइव फैक्टर मॉडल है, जिसको कि बिग फाइव मॉडल भी कहा जाता है। अब यहाँ पे जो फाइव फैक्टर मॉडल है वो डिफाइन करता है पांच क्वालिटीज़ को, या आप कह सकते हैं ट्रेट्स को पर्सनैलिटी के, जिनके बेसिस पे किसी भी इंडिविजुअल की जो पर्सनैलिटी है वो। तो यहाँ पे जो पहला ट्रेट या पर्सनैलिटी की क्वालिटी है वो है ओपननेस। इसका मतलब सिंपल सा फंडा है कि भाई ये ओपननेस जो है टुवर्ड्स एक्सपीरियंसेस है, मतलब कोई ऐसी चीज़ जिसको आप रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते, बांध ही नहीं सकते। और ये ऐसे लोग हैं जो कि क्या करते हैं, आप ये कह सकते हैं कि they try new things and not immediately backing up from trying the new things. यहाँ पे लिखा भी है कि मतलब अगर आपके अंदर ये क्वालिटी होगी तो इसका मतलब है आप हर एक नई चीज़ सीखने के लिए सोचेंगे या नई चीज़ ट्राई करने के बारे में सोचेंगे। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आप नई चीज़ों से भागेंगे। जैसे बहुत सारे लोगों के साथ क्या होता है कि अगर कोई भी चीज़ उनको नहीं बताई जाती है कि ये इसको करने से ऐसा होगा, वो फट से क्या करते हैं, मना कर देते हैं कि नहीं हम ये चीज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमने पहले नहीं करी है। तो जो ओपननेस वाली क्वालिटी होगी, ट्रेट होगा, वो क्या करेगा, पर्सन को नई चीज़ें ट्राई करने के लिए मोटिवेट करेगा। Then next आपका जो पॉइंट है या ट्रेट है वो है कंशेंशियसनेस। अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि कोई भी ऐसा पर्सन अगर उसके अंदर एक क्वालिटी होगी तो वो क्या करेगा, अपनी सारी की सारी ड्यूटीज़ को वेल परफॉर्म करेगा, यानी उसके अंदर एक स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ ड्यूटी होगा, यहाँ पे लिखा हुआ भी है। Then next जो ट्रेट है वो है एक्स्ट्रावर्जन। इसका मतलब सिंपल सा होता है, एक्स्ट्रावर्जन का मतलब है कि लोगों का इंक्लिनेशन टुवर्ड्स सोशल इंटरेक्शन, यानी कि इन शॉर्ट आप ये कह सकते हैं कि अगर पर्सन के अंदर एक क्वालिटी है एक्स्ट्रावर्जन की तो वो सोशली कॉन्फिडेंट होगा, लोगों के साथ वो घुल मिल जाएगा, लोगों के साथ बोलने में उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर ये क्वालिटी प्रेजेंट नहीं है तो बंदा सोशली कॉन्फिडेंट नहीं होगा। जैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं जो बाहर जाते हैं, अनजान लोगों से बात नहीं कर पाते, तो उनके अंदर इस क्वालिटी या ट्रेट की कमी होती है। Then आपका जो नेक्स्ट पॉइंट या नेक्स्ट ट्रेट या क्वालिटी आप कह सकते हैं वो है एग्रीएबलनेस। अब एग्रीएबलनेस में एग्री वर्ड आता है तो आप समझ ही सकते हैं किसी चीज़ के लिए अग्री होना, तो इसका एक मतलब तो सिंपल सा ये है कि ऐसा पर्सन, यानी कि अगर आपके अंदर एक क्वालिटी है तो आप फॉर श्योर चीज़ों के लिए अग्री हो जाएंगे।
अगर कोई भी डिसीजन लेना होगा तो आप फटाफट उसके लिए राज़ी होंगे। यहाँ पे एक चीज़ और भी लिखी कि it measures the extent of an individual's warmth and kindness. तो इसमें यह भी होता है कि वार्मथ यानी कि जो गर्म जोशी होती है वो, कि बंदा कितना एक्साइटमेंट, कितना खुश है वो, एंड काइंडनेस के बारे में आपको पता ही है कि आप कितने दयालु हैं ऑल। तो ये एग्रीएबलनेस जो होता है इस चीज़ को मेजर करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट जो ट्रेट है वो है न्यूरोटिसिज्म। इसमें क्या है कि ये एक टाइप से ये ट्रेट मेजर करता है कि अगर स्ट्रेसफुल सिचुएशन है, यानी कि ऐसा सिचुएशन आती है जहाँ पे टेंशन में बंदा तो कितना ज़्यादा टेंशन ले रहा है, वो क्या परेशान हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो उस टेंडेंसी को यहाँ पे मेजर किया जाता है। तो इन सारे Test के थ्रू आप इजीली डिटरमाइन कर सकते हैं कि पर्सन की Personality क्या है। अब अगर बात करी जाए डिस्क मॉडल की, तो डिस्क मॉडल जो था वो बेस्ड था मार्टसन्स डिस्क थ्योरी पे, एंड यहाँ पे फोर डिफरेंट टाइप की पर्सनैलिटी स्टाइल्स को या कैरेक्टरिस्टिक्स को यहाँ पे जो है वो मेजर किया जाता है। तो यहाँ पे लिखा भी है कि and characterizes individual as a combination of these four styles. चार स्टाइल्स जो थी उसके बेसिस पे Personality को यहाँ पे डिफाइन किया जाता है, जिसमें कि पहला जो पॉइंट है या कि आप कह सकते हैं क्वालिटी है वो है dominant. It refers to an individual being direct and decisive. In addition it is related to problem solving, having high ego strength and being a risk taker. तो जो डोमिनेंट होता है, आपको पता है कई बार आपने सुना होगा कि पर्टिकुलर पर्सन जो डोमिनेंट है या किसी को दबा नहीं दबा के रखने वाला, कि जो लोगों को क्या करता है अपनी बात ऊंची रखता है। तो यहाँ पे सेम चीज़ है कि ये सारी चीज़ों के साथ साथ उस पर्सन के अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स जो है वो कितनी है, क्या है, इसके थ्रू मेजर हो सकती है। हाई ईगो स्ट्रेंथ उनकी होती है क्योंकि उनके अंदर ऑब्वियसली ईगो होगी, that is why they are like कि वो औरों को अपने आगे नहीं आने देंगे, नहीं बढ़ने देंगे। एंड साथ साथ रिस्क टेकर भी ये हो सकते हैं। इन चीज़ों को मेजर करता है डोमिनेंट वाली कैरेक्टरिस्टिक्स। Then ऐसे इन्फ्लुएंस आता है, it refers to them being enthusiastic, trusting, optimistic, talkative, persuasive, impulsive, emotional. तो इसमें सारी की सारी जो क्वालिटीज़ हैं वो आ जाती हैं। एंथुसियास्टिक का मीनिंग आपको पता ही है, जो लोग उत्साही होते हैं वो। एंड then trusting, आपको पता है ऐसा पर्सन, यानी ऐसी क्वालिटीज़ के थ्रू पता चल जाती है कि क्या वो भरोसेमंद है, भरोसे लायक है या नहीं है। ऑप्टिमिस्टिक जो कि पॉजिटिव थॉट के साथ रहता है। टॉकेटिव आपको पता है बातूनी। परसुएसिव प्रेरक। इम्पल्सिव जो आवेग में आ जाता है, गुस्से में आ जाता है, यानी कि इस टाइप से। एंड then emotional again, इसके बारे में भी आपको पता है। तो ये सारी क्वालिटीज़ इसके थ्रू मेजर हो सकती हैं। Then next जो आपकी क्वालिटी है वो है steadiness. It indicates that individual is good listener, team player, possessive, steady, predictable, understanding and friendly. यानी कि प्रिडिक्टेबल में तो सिंपल सा फंडा है कि प्रिडिक्ट कर सकते हो उसके बिहेवियर को कुछ हद तक कि ये इस टाइप से ऐसी सिचुएशन में रिएक्ट करेगा। जैसे बहुत सारे केसेस में क्या होता है, अपने दोस्तों को इतने अच्छे से जान गए होते हो कि आपको पता होता है कि अगर ऐसी सिचुएशन है तो दोस्त ऐसे बिहेव करेगा। या कई बार क्या होता है कि आप पेरेंट्स को भी समझते हो तो आप बोलते हो कई बार कि ये अगर मम्मी को हमने या पापा को ये बोला तो उनका रिएक्शन ये होगा या वो ये चीज़ बोलेंगे, और एग्जैक्टली वो वही बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ होती है, मतलब आपने एक टाइप से उनकी पर्सनालिटी को जज कर लिया होता है तभी आप ये चीज़ कर पाएंगे। तो स्टडीनेस में आता है। नेक्स्ट जो क्वालिटी है वो है कंप्लायंट वाली। तो अगेन कंप्लायंट का जो मतलब है वो सेम है कि रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने वाला। एंड इसमें भी वही है कि accurate, systematic, maintaining high standards, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। तो ये पर्सनैलिटी Test है और इसके थ्रू आप ये सारी चीज़ें मेजर कर सकते हैं। अब अगर बात करी जाए Aptitude Test की, तो Aptitude Test के लिए यहाँ पे साफ लिखा है कि इनेट एबिलिटी या फिर कैपेसिटी टू लर्न और to do a certain kind of work, it may be physical और मेंटल। तो सिंपल सी चीज़ है, इनेट का मतलब होता है नेचुरल, या फिर आप कह सकते हैं इनबॉर्न, यानी कि बंदा जब पैदा हुआ है तो बाय डिफ़ॉल्ट उसके अंदर कुछ क्वालिटीज़ होंगी। तो नेचुरली उसके अंदर कुछ क्वालिटीज़ ऐसी हैं जिनके थ्रू वो कोई चीज़ सीख पा रहा है। अब ये जो सीख रहा है या वो काम जो उसको करना है, इट कैन बी फिजिकल या मेंटल हो सकता है, फिजिकल हो सकता है, वो मेंटल वर्क हो। तो aptitude characteristics can be tested और मेजर्ड। अब ये जो Aptitude कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं इनको भी Test किया जा सकता है, इनको भी मेजर किया जा सकता है। जैसे एग्जाम्पल है, teaching aptitude not only depends on high scholastic ability and interest in teaching and personality traits are also important. तो अगर आप टीचिंग Aptitude चेक कर रहे हो कि बंदे के अंदर क्वालिटी है अच्छे टीचर बनने की या नहीं, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि वो अच्छा पढ़ाई में रहा होगा तभी वो टीचर बन सकता है। फैक्ट अलग है थोड़ा सा, उसके अंदर इंटरेस्ट होना चाहिए टीचिंग को लेके, पर्सनैलिटी ट्रेट उसके अंदर होनी चाहिए जो टीचर के अंदर होते हैं, वो सारी चीज़ें जो होती हैं वो इंपॉर्टेंट होती है और वही डिसाइड करती हैं कि that person is going to become a good teacher और नॉट। जैसे पर्सनैलिटी होती है उसी के बेसिस पे जो आपका Aptitude है वो भी कॉम्बिनेशन है हेरिडिटी का और एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंसेस का। हेरिडिटी का मतलब जनरेशन टू जनरेशन जो क्वालिटी पास ऑन हो रही है, तो जो क्वालिटीज़ आपके फादर या मदर में होंगी फॉर श्योर उनमें से कुछ ना कुछ क्वालिटीज़ आप में भी होंगी। और साथ ही साथ एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंसेस, एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंसेस का मतलब जिस जगह हम रह रहे हैं, सोसाइटी में जहाँ पर हम हैं, तो वहाँ के भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो हमें अफेक्ट करते हैं। तो वही सारी चीज़ें मिलके जो है Aptitude बनती है। Test of aptitude measure problem solving and reasoning ability that is innate, whereas personality characteristics are trait that indicate behavior. तो जो Aptitude होता है वो क्या करता है, वो हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को मेजर करता है, रीजनिंग एबिलिटी को मेजर करता है, जो कि जनरली इनेट है यानी नेचुरल है हमारे अंदर। वेयर एज पर्सनैलिटी जो है वो क्या करती है, वो ट्रेट्स और उनको इंडिकेट करता है हमारे बिहेवियर को कि कैसे हम बिहेव करेंगे in a particular situation. Aptitude is proficiency, a high degree of skill expertise. तो Aptitude जो होता है वो प्रोफिशिएंसी है, प्रोफिशिएंसी एट वर्क को मेजर करता है, जबकि पर्सनैलिटी जो होती है वो इंडिकेट करती है सिर्फ किस तरीके से लोग अपने काम को करेंगे, अपने स्किल्स को यूज़ करेंगे। ये सारी चीज़ें पर्सनैलिटी के थ्रू आपको पता है यहाँ पे चलती हैं। तो ये Aptitude एंड पर्सनैलिटी पे एक वीडियो था। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe करिएगा। Thanks for watching the video.